मुझे शरम आती है खुद को हिंदू बढ़ते हुए और ऐसा क्यूँ क्यूँ कि बार बार मेरे वो सो कॉल हिंदू लोग जो मुसल्मानों को नीचा दिखाने के लिए बार बार ऐसी हरकते करते हैं जिससे ये कहने में शरम आती है कि मैं एक हिंदू हूँ अरे कैसे शरम नहीं आएगी यार हिजाब को लेकर आप लोग विरोध कर रहे हो अगर लड़की पर्दे में है तो उसकी क्या गलती है अगर लड़की छोटे कपड़े पहनते हैं तो यही वो लोग एक सबसे पहले सवाल उठाते हैं कि लड़की ने छोटे कपड़े पहनते ह से उसका रेप हुआ लड़की अगर ब्राओ और पेंटी में चलती है तो उसका रेप हुआ अगर लड़की हिजाब में चलती है तो आप और वोक इस बाद से क्यंतलीफ भीड इकटा करके एक लड़की को डगाने का, लड़की मैं भी हूँ और फक्र के साथ उस लड़की होने का प्राउंड करती हूँ कि उस लड़की ने इतनी भीड में जो साहस और हिम्मत दिखाई है, सेल्यूट है उस लड़की को यार, तुम उस हर लड़की के लिए हिंदू काते जाने से, मुस्लिम काते जाएंगे, राम, राम चिलाएंगे जैसे नाले लगाने से, तुम हिंदू और रामभगतों जाओंगे, seriously? Are you kidding? No, bro, no, नहीं होने वाले आप रामभगत, कौन सा तुमने भगवधगी का पढ़ाया है, जहां ये बोला गया है, कि दू उसरे धर्म को नीचा दिखाओ और खुद को उपपर लेकर आओ। तुम्हारे माबाप ने तुम्हें शायद यही सिखाया होगा, कि अपना धर्म अपना है और दूसरों का धर्म नीचा है। यही सिखाया है ने तुम्हें। सवाल उस सरकार पर उठाती हूँ जो बार बार चुनाव से पहले हिंदू-मुस्लिम करती है। अरे क्यों भई? रोजगार के मुद्धे पर आके लड़ो ना चुनाव। क्यों तुम्हार चुनाव से पहले ये हिजाब, ये हिंदू-मुस्लिम ये नावे तुम्हे तकलीफ देते हैं। क्यों देते हैं। अगर सौ की भीड में वह बंदा जेश्री नाम के नारे लगा सकते हैं, तो ये लड़की खरेएं। कि अल्हाय हूआ अग्वर क्यों नहीं कर सकती है। क्यों तुम्हें हांके सिर्थ नाम के नारे लचाओगे? किया मुसल्मानों को होट नहीं अलाओ अगबर कहने का तो कतवा कि बनादू उने हिंदु तुप मैं इतनी प्रोबलम मैं उनके मुसल्मानों से तो बनवा दो उने हिंदु या उन्हें धक्के मार कर इस देश निकाल दो क्यूं गाते हो सेक्डिरिरिजम का नारा क्यों लगाते हो सेक्लिरिजम का नारा जब तुम्हारे देश में ही एक धन को नीचा दिखाया जाता हो बार बार कहां है वो भाजपा के नेता हमारे भाजपा के जो नेता है करना तक किसी हैं क्यों चुपी साधे बैटे हैं अब अब महिलाओं की सुरक्षा नहीं याद आई अब महिलाएं नहीं याद आई अब आपकी सरकार सबका साथ सबका विकास पर बात नहीं करेगी किस बात का डर सता रहा है आपको जवाब दीजिए ना कहा है स्मृती रानी कहा है मिनाक्षी लेखी कहा है निर्मला सीदा रमन जो राहुल गांधी पर एक सवाल खड़ा करने में पीछे नहीं अटती है अपनी इज़त अपनी और दूसरों की इज़त इज़त नहीं है क्या अरे बात कीजिए ना हिंदू-मुस्लिम पर क्यों नहीं आके सामने से हिंदू-मुस्लिम करते हैं क्यों हर बार चुनाब से पहले उन गुंडों को छोड़ देते हैं जो आपका काम करते हैं इतना ही शौक है ना लड़ने का तो सामने आकर लड़िये ना क्यों पीक पीछे बार करते हैं किस बात का खौफ है बाचपा के अंदबग तो वैसे ही सीनात आने कड़े रहते हैं महिला हैं सुरक्षित है मैं चुनाबी दौरा कर रही हैं आप लोग मानेंगे नहीं इतने अंदबग तो से टकराई हो जा कहते हैं आप यहाँ घड़ी हैं तो आप यहाँ सुरक्षित हैं यह सुरक्षित यह सुरक्षा यह तुम्हारा सुरक्षित राज्ये तुम्हारा शेहर तुम्हारा देश जहां हिजाब पे तुम सवाल उठा रहे हो हिजाब पहनने पे सवाल उठा रहे हो लड़की के शॉट्स पहनने पर भी तुम ही सवाल उठाते हो तुम्हें कौन हक दे रहा है हक हक तुम्हें किसने दिया है सम्मिधान में तो यह हक लिखा नहीं है कि किसी religion को छोटा दिखाओ, किसी लड़की को नीचा दिखाओ, किसी धन को नीचा दिखाओ, तुम्हें right दिया है उस सरकार में जिसको तुम बोट दे रहे हैं, तुम्हारे पे बंदूग चला के सरकार सथा में आ रही है, और ये सरकार तब तक इस नीचपन पे आएगी, जब तक तुम जैसे अंधभाद उनका साथ देते रहोगे और हिंदू-मुस्लिम करते रहोगे, आज तो केवल हिजाब पे हुआ है सवाल खड़ा, आगने वाले वक्त में देखो ना जाने कितने मुद्धो पर सवाल कड़े उतरेंगे, महलाओं का घर से निकलना ना बंद कर देना यार, कुछ दिनों में तो ऐसा ना हो कि, अरे देखो हिंदू-मुस्लिम लड़की घर से कैसे बाहर निकल रही है, उसको घर के अंदर डालो, क्योंकि वो मुसल्मान है ना, वो पढ़ नहीं सकती, वो कॉलेज नहीं जा सकती, और तुम हिंदू हो ना, तो तुमने तो दुनिया में बहुत अपना नाम रोशन किया, केवल जैश्री राम के नारे लगाने से, इस देश का विकास हो रहा है, तो मैं कहती हो हरोज हिंदू मुसलिम करो, करो हिंदू मुसलिम, आज तो एक लड़की को शिकार बनाए है, दस लड़कियों को शिकार बनाओ, अरे शर्म करो यार, नीच पन की भी हद्द होती है, और कितना गिरोग है तुम लोग, शर्म करना, और थोड़ा सोचना अपने मारे में, कि जिस सरकार के लिए काम कर रहे हो, आने वाले वक्त में इससे बुरा हश्ट होगा,